ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आज हम लोग बात करेंगे कि अगर आपके बच्चे का मन पढ़ाई में नहीं लग रहा है, वो बार बार भागता है पढ़ाई से, या फिर उसका दिमाग कमज़ोर है, उसका पढ़ने में बिल्कुल मन नहीं लगता है, पूज्य गुरु जी ने एक बहुत ही सुंदर सा छोटा सा उपाय बताया है, बहुत ही आसान सा उपाय है, करके देखिएगा, आपको ज़रूर फ़ायदा मिलने वाला है। लेकिन हमेशा की तरह कहूँगा कि वीडियो को लाइक करिए, आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। देखो करना क्या है, आपको यहाँ पर स्क्रीन पर दिख रहा है चंदन। क्या है ये? ये है चंदन। आप पीला चंदन ले लें, आप लाल चंदन ले लें, आपकी इच्छा है, इसमें कोई पाबंदी नहीं, क्योंकि गुरुजी ने भी सिर्फ चंदन कहा है, तो आप कोई सा भी चंदन ले लीजिएगा, ठीक है। आपको क्या करना है, इस तरीके से चंदन लेना है। चंदन को आप चाहें तो लकड़ी के रूप में लेकर के उसको घिस करके उसके बाद चंदन निकाल लीजिए, या फिर मार्केट में पाउडर के फॉर्म में भी आपको अवेलेबल मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप चंदन ले लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, जिस भी बच्चे का मन पढ़ाई में नहीं लग रहा या फिर जो बच्चा पढ़ाई में कमज़ोर है, उससे ही इस उपाय को कराना है, ये बात समझ लीजिएगा। आपको क्या करना है, उस चंदन से अपने बच्चे से कहिएगा कि भोले बाबा का यहाँ पे जो शिवलिंग है वहाँ पर लेप लगा दे, इस तरीके से लेप लगा दे। थोड़ी देर तक उससे कहिए लेप लगा दे। पाँच से सात मिनट तक इस लेप को उसी शिवलिंग पर लगे रहने दीजिए। कितने? पाँच से सात मिनट तक वो जो लेप है उस शिवलिंग पर लगे रहने दीजिए। और उसके बाद उसी बच्चे से कहिए कि इस जो चंदन यहाँ पे लगा हुआ है ये वाला, इसको उठा करके अपने मस्तक पर, जो आपका माथा बोलते हैं जिसको ना मस्तक, अपने मस्तक पर लगा लें, ठीक है। बस इतना ही काम आपको कर देना है। आपके बच्चे का दिमाग धीरे धीरे करके धीरे धीरे करके उसका मन पढ़ाई में लगने लगेगा, और अगर उसका दिमाग कमज़ोर है तो धीरे धीरे करके वो ग्रोथ होने लगेगा। लेकिन बात यहाँ पर ये पत्ती है कि आप ये जरूर पूछेंगे कि हमें इसको कौन से दिन करना है। चलिए बता देते हैं ये भी। देखो गुरुजी ने भी इसकी कोई बात नहीं कि कौन से दिन करना है। तो जब कभी भी आप मंदिर जाते हो, जब कभी भी आप मंदिर जाएं जल चढ़ाने वगैरह, तो अपने बच्चे को साथ लेकर के जाएं और उससे इस उपाय को करा दें। कितनी बार कराना है, जब जब आप मंदिर जाएँ तब तब करा दें। जब आप उसको लेकर के जाएँ या फिर जब वो आपके साथ जाए तब आप उसको करा दीजिएगा, ठीक है। बस इतना ही काम आपको करना है, आपका बच्चे का मन पढ़ाई में लगने लगेगा। बस ये आपको बताना ये चाहता हूं कि अपने बच्चे को कभी भी इसके लिए जज मत करिएगा कि उसके नंबर कम आते हैं। आप ये ध्यान ज़रूर दिया करिए कि उसको आता कितना है, ये मत देखा करिए कि उसके एग्ज़ाम में नंबर कितने आते हैं। मैं आपको बताऊं, अपनी रियल लाइफ एग्जांपल आपको बता रहा हूं, मेरे साथ में ही पढ़े हुए बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनके साठ प्रतिशत मार्क्स मात्र आते थे और आज वो किसी अच्छे पोस्ट पर हैं, काम कर रहे हैं, अच्छी जॉब मिल गई उनको। लेकिन जिनके पास अस्सी प्रतिशत नब्बे प्रतिशत नंबर पाने वाले थे वो आज भी बैठे हुए हैं, कुछ भी नहीं कर रहे हैं। तो किसी को भी नंबर से मत जज करिएगा, अपने बच्चे को भी या फिर किसी दूसरे के बच्चे को भी नंबर से जज मत करिएगा।
ध्यान ये दीजिएगा उसको आता कितना है, उसके पास ज्ञान कितना है। और हाँ, बच्चे को कभी भी नंबर के लिए डांटा भी मत करिए। जब आप उसको नंबर के लिए कहेंगे ना तो वो सिर्फ उसका दिमाग मार्क्स के लिए होगा कि हमको नंबर कैसे पाना है, जो कि ये हमेशा के लिए गलत होगी। आने वाले समय में सिर्फ जो नंबर के पीछे भागेगा उसके लिए जीवन जीना बहुत कठिन हो जाएगा। तो सिर्फ ज्ञान पे ध्यान दीजिए, बस इतना काम कर लीजिएगा, बाकी आपके बच्चे का दिमाग हमेशा के लिए बहुत अच्छा होता चला जाएगा धीरे धीरे करके, ठीक है। तो वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को करिएगा लाइक, आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, कुछ भी पूछना हो तो नीचे comment में ज़रूर करिएगा। और हाँ, ये उपाय उसी बच्चे से कराना है जिसका दिमाग कमज़ोर है या फिर जिसका मन पढ़ाई में नहीं लग रहा है, इधर उधर लग रहा है, ठीक है। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।